हेलो गाइस, आज हम बात करने वाले हैं Tata Group के बारे में। आप लोगों को इस वीडियो में Tata Group का एक शेयर आप लोगों को इस वीडियो में प्रेजेंट करने वाला हूं, जहां पर आप लोग 2025 तक आप लोग इस कंपनी में इन्वेस्टेड रह सकते हो, तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा तगड़ा मुनाफा हो सकता है। तो यहां पर इस वीडियो में यही कंपनी के बारे में डिटेल आप लोगों को बताने वाला हूँ। कोई फंडामेंटल न्यूज़ नहीं है या फंडामेंटल या टेक्निकल चीज़ नहीं बताने वाला हूँ। इसके इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं न्यूज़ के बारे में। इस कंपनी के जो सीईओ है इन्होंने बहुत बड़ी न्यूज़ दी है, तो उसके बारे में बात करेंगे। सबसे पहले कंपनी का नाम बता देता हूँ, कंपनी कौन सी है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर से आ, बहुत ज़्यादा अमाउंट में डालने की बोल भी नहीं रहा हूँ यार, बस आप लोग one thousand minimum one thousand rupees आप लोग इस कंपनी में डाल दो तो आप लोगों को आने वाले समय में बहुत ही ज़्यादा मुनाफा देखने को मिलेगा। आप मेरे मेरे सब्सक्राइबर्स हो इसलिए मैं बोल रहा हूँ, बाकी तो आपकी मर्ज़ी है। और एक हज़ार से आराम से पाँच हज़ार तक आप लोग इस कंपनी के अंदर डाल देते हो तो आप लोगों को ज़्यादा मुनाफा मिलेगा, ये चीज़ याद रखना। अभी हम बात कर लेते हैं डायरेक्टली कंपनी के ऊपर चलते हैं, शेयर के ऊपर। तो यहाँ से Tata Power के ऊपर आ चुके हैं। आपको इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Tata Power के बारे में, क्या न्यूज़ निकल के आ रही है उससे पहले यहाँ पर हम बात कर लेते हैं। आज मतलब चौदह तारीख को इस कंपनी के अंदर fourteen four point five percent का इसके अंदर गिरावट देखने को मिला है। और उसके साथ साथ फाइव डेज़ की बात करें तो फाइव डेज़ में भी इसमें गिरावट देखने को मिल रहा है वन पॉइंट सिक्स परसेंट का। और वन मंथ की बात करें, वन मंथ में आप लोगों को कंपनी ने फोर टू फाइव परसेंट का इस कंपनी ने रिटर्न दिया है। पर यहाँ पर से टॉप टू बॉटम की बात करें तो कंपनी ने बहुत ज़्यादा अच्छी तरीके से रिटर्न दिया है, जो आप लोग देख सकते हो। यहाँ पर सत्रह सेवनटीन पॉइंट फाइव परसेंट का रिटर्न दिया है। सिक्स मंथ में इस कंपनी ने अगेन अच्छा खासा रिटर्न दिया है, सेवेंटी सिक्स परसेंट का रिटर्न दिया है। जो यहाँ पर आप लोग जिन लोगों ने भी आ, यहाँ पर वन ईयर पहले इस कंपनी में इन्वेस्ट किया होगा उन लोगों को टू फिफ्टी टू ट्वेंटी फाइव मतलब टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव परसेंट का रिटर्न मिला है एक साल एक साल के अंदर अंदर, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप लोग लॉन्ग टर्म में जाते हो और शॉर्ट टर्म में जाते हो तो आप लोगों को ज़्यादा रिटर्न कहाँ पर मिलता है। आप लोगों को लगेगा कि शॉर्ट टर्म में जो कोरोना वायरस के पेंडेमिक में जो एंटर हुए हैं ना StockMarket के अंदर, उन लोगों को लगेगा कि एक एक साल में तो 200-300 परसेंट रिटर्न मिलना ही चाहिए, सौ परसेंट रिटर्न मिलना मिलना ही चाहिए, वरना तो इन्वेस्टमेंट कर करना ही नहीं चाहिए। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। एक अच्छी कंपनी का मैक्सिमम मेरे ख्याल से आ, आप लोगों को forty to fifty percent maximum मैं बोल रहा हूँ। लार्ज एक लार्ज कैप कंपनी की यहाँ पर बात चल नहीं रही है। लार्ज कैप कंपनी में तो आप लोगों को ट्वेंटी टू थर्टी परसेंट का मुनाफा देखने को मिलेगा ईयर ऑन ईयर बेसिस पर। और यहाँ पर हम बात करें कंपनी जितना ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए अच्छी कंपनी को होल्ड करके रखोगे, इससे वो ही कंपनी आप लोगों को अच्छा खासा सी ए जी आर के साथ आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुनाफा देकर जाएगी। फाइव इयर्स में बात करें, कंपनी ने कुछ ज़्यादा रिटर्न नहीं दिया है। मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो कंपनी का जो शेयर प्राइस है बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है। तो यहाँ पर ये कंपनी में अभी न्यूज़ क्या है वो बात कर लेते हैं। तो कंपनी की न्यूज़ ये है कि यहाँ पर नीचे की तरफ चलता है, उससे पहले डायरेक्टली न्यूज़ के ऊपर चलते हैं। चलो, तो यहाँ पर से न्यूज़ क्या निकल के आ रही है, यहाँ पर न्यूज़ ऐसे निकल के आ रही है। यहाँ पर क्या बताया गया है, Tata power will be net zero carbon by twenty fifty. तो यहाँ पर से 2025 मैंने बोला था, आप लोग 2025 तक वेट कर लेते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है, पर मेरे ख्याल से 2050 मतलब ये तो बहुत ज़्यादा टाइम है। पर यहाँ पर आप लोगों को दो हज़ार पचास तक ये कंपनी नेट फिफ्टी मतलब यहाँ पर से ये पचास साल का तीस साल का यहाँ पर से आ, ये टारगेट लेकर चल रहे हैं। इनके जो सीईओ है वो आ, जिसका नाम है प्रवीर सिन्हा। तो यहाँ पर आ, ये जो सीईओ है वो देखो, ये एक्चुअल अमाउंट मतलब एक्चुअल टाइमिंग बताए। कोई भी एक कंपनी होती है ना जो स्टार्ट होती है और उसके बाद वो बहुत ज़्यादा कर्जा लेती है और वो कर्जा लेने के बाद वो कर्जा कम करने के लिए बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। तो इन्होंने जो टाइम बताया है मेरे ख्याल से 2050 तो चलो ठीक है, पर 2050 नहीं 2000 बस 25 तक आप लोग वेट कर लेते हो। पच्चीस मतलब आप लोगों को पाँच साल या चार साल वेट करना है इस कंपनी के लिए। तो आप लोग इस कंपनी में 2025 तक वेट कर लेते हो तो आप लोगों को बहुत ज़्यादा मुनाफा ये कंपनी दे सकती है जो आप लोग सोच भी नहीं सकते। अभी ये कंपनी का जो प्राइस है अराउंड सौ रुपये का चल रहा है, एक सौ चार, एक सौ दो, एक सौ चार, सौ के आसपास चल रहा है, ठीक है। तो अभी आप लोगों को आने वाले समय में ये जो कंपनी ना Tata Power, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ ये भागी क्यों पता है, क्योंकि यहाँ पर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है वो उस बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। और अभी तो जो इलेक्ट्रिक व्हीकल भी आने वाला है, तो इलेक्ट्रिक व्हीकल आएंगे तो भी इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है बहुत ज़्यादा बढ़ेगा। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पर हम बात करें ना तो कंपनी का मतलब इलेक्ट्रिसिटी का कंजप्शन आप लोगों में दिखाता हूँ बस इंडिया के अंदर और वर्ल्ड वाइड। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एनर्जी यूज़ फॉर कैपिटा। तो यहाँ पर इंडिया की बात की जाए तो यहाँ पर 2014 के अंदर यहाँ पर आप लोगों को नीचे की तरफ मैं लेकर चलता हूँ इलेक्ट्रिसिटी यूज़ इन। यहाँ पर आप लोग देखोगे तो पहले के टाइम में यहाँ पर से इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन कितना कम हुआ करता था इंडिया के अंदर। यहाँ पर इंडिया का आप लोग डेटा देख सकते हो। और उसके बाद यहाँ पर हम देखते हैं तो अभी की 2010 से 2021 को कंपेयर करते हैं, 2010 के अंदर इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन five hundred 61.65 kilo kilo of oil equivalent ये इसका जो भी होगा वो कंजप्शन होता था। देखो इतना कंजप्शन होता था इलेक्ट्रिसिटी का। और अभी की बात करें तो यहाँ पर आप लोगों को इसका कंजप्शन देख सकते हो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 100 के आसपास, 100 केजी के आसपास बढ़ चुका है। तो यहाँ पर इलेक्ट्रिक इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है, चाइना की बात करें, यूनाइटेड स्टेट की बात करें, वहाँ भी ये ऑलरेडी डेवलप्ड कंपनी है। उन लोगों के यहाँ पर ही आप लोग देख सकते हो two thousand, six thousand nine hundred बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन है वो बढ़ता है। तो यहाँ पर इंडिया के अंदर बहुत ज़्यादा पोटेंशियल है और अभी आने वाले फ्यूचर में बहुत ज़्यादा ग्रोथ करने की अभी अंडर डेवलपमेंट ये कंट्री है। तो आने वाले समय में और ज़्यादा डेवलप होगी ये कंपनी आईटी और फार्म मतलब बहुत सारे सेक्टर्स में, तो वो इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन करेगी और आने वाले समय में ये इलेक्ट्रिसिटी कंजप्शन और ज़्यादा बढ़ता जाएगा। तो Tata Power जैसी बहुत सारी कंपनियां हैं जिसके अंदर आप लोग इन्वेस्ट कर सकते हो। पर मेरे को सबसे पर्सनली बात करूँ तो मेरे को Tata Power बहुत ज़्यादा पसंद है, इसी की वजह से मैंने इस वीडियो को बनाया है। और ये जो मेरे पोर्टफोलियो में भी है, इसी की वजह से मेरे हिसाब से आप लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए। थोड़ी अमाउंट लगाकर आप लोग भूल जाओ बस 2025 तक। और आप लोगों को पता नहीं है जो लॉन्ग टर्म CAGR होता है ना, लॉन्ग टर्म जो इन्वेस्ट करते हैं स्टॉक्स में, तो उन लोगों को जितना पैसा मिलता है ना वो शॉर्ट टर्म वालों को नहीं मिलता है। ये चीज़ याद रखना। जो वॉरेन बफेट की बात कर लेते हैं या इंडियन इंडियन इन्वेस्टर्स राकेश झुनझुनवाला, राधा कृष्ण दवानी, ये सारे के सारे यही बोलते हैं कि जो आप लोग शॉर्ट टर्म में जितना पैसा कमाते हो ना उससे कई गुना ज़्यादा आप लोग लॉन्ग टर्म में CAGR की मदद से आप लोगों को पैसा मिलता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना। तो बस आप लोगों को यही सारी चीज़ें इन्फॉर्म करनी थी। आप लोग मेरे सब्सक्राइबर्स हो, इसलिए मेरे को लगा कि आप लोगों को ये चीज़ इन्फॉर्म हो करनी चाहिए, इसलिए मैंने इस वीडियो को बनाया था, ठीक है। तो बस आज के लिए इतना ही। आप लोगों को ये ज़्यादा कुछ नहीं बोलूँगा। और आने वाले समय में इलेक्ट्रिसिटी का जो कंजप्शन बढ़ने वाला है उसी को ध्यान में रखते हुए इस स्टॉक को मैंने आप लोगों को प्रेजेंट किया था। तो बस गुड बाय गुड बाय, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। गुड बाय और बस गुड बाय। चैनल को सब्सक्राइब कर देना यार हो सके तो।